राधे राधे दोस्तों कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूँ, आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, खोश होंगे और स्वास्थ होंगे आप सभी का खुश्पू इंदोरी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है यह एक छोटा सा वीडियो जो है मेरे स्कूल का है आज मेरे स्कूल में जो है ब्रक्षा रूपन का प्रोग्राम हो रहा है जैसा कि सभी को पता है कि इन देनों पूरे देश भर में ही ब्रक्षा रूपन का कारेकरम चल रहा है मोधी जी के आवान पर पूरे देश में एक पेड़ अपने मा के नाम इस तरीके से एक मुहिम चल रही है कि सभी लोग ब्रक्षा रुपन करें तो उसी में ये सब तयारी चल रही है नास्ते की भी विवस्ता की गई है महमान जो आएंगे उनके लिए तो मेरे विद्याले की जो बच्चे हैं बड़ चल कर हिस्सा ले रहे हैं प्रोग्राम में कारिकर रहे हैं और साती साथ हम लोग भी लगे हुए हैं हाला कि ये प्रोग्राम एकदम अटेंडम में ही बना मैं स्कूल पहुँची और जो है मुझे पता चला कि ऐसा प्रोग्राम है तो फिर सारी तयारी चल रही है और अब हम लोग क्या है कि बच्चों और टीचर्स के साथ जो हैं गार्डन में पहुँच रहे हैं पास में ये गार्डन है वहाँ पर ये ववस्ता की गई है कि वहाँ ब्रक्षा रोपन का कारिकरम करा जाए और जो हमारे स्कूल का फील्ड है वहाँ पर सब बाचीत होगी भाषन बगेरा दिये जाएंगे तो आप देख रहे होंगे कि हम लोग गार्डन में आ चुके हैं विद्याले के बच्चे हैं और एक हमारे आंके जो सभापती हैं मुन्ना लाल जी आदव वो इस प्रोग्राम के में चीप गेस्ट है तो उनके द्वारा ब्रक्षा रोपन किया जाएगा तो उसी में ये हम स बहुत ये अच्छे से चल रहा है साथियों पोधार उपन तो हो चुका है अब आयोजन के जो आतिती लोग आए हुए हैं उनका सम्मान हो रहा है पुस्प माला उनको पहना कर और बुके बगेरा दे कर उनका ऐसा सम्मान किया जा रहा है और दो शब्दों से हमारा मार्ग दर्शन किया जाएगा और मुझे म समालने की जिम्मेदारी स्वापी गई है आप सभी देख भी रहे होंगे मेरे स्कूल की जो 11 क्लास की गल्स हैं उनके द्वारा जो हमारे आंके मुख्य अतिती हैं उनका हल्दी कंकू लगा कर स्वागत किया जा रहा है आलती पूजा की जा रही है ब्रक्षा रुपण की जो म ब्रक्ष बन जाएंगे और जिससे पूरे देश में पूरे राज्य में हर्याली हो जाएगी इसी के बात ये क्लास में जो है रीसिस के समय पोहा और जलेवी का नास्ता बच्चों को दिया जा रहा है बच्चे भी खूब इंज्वाए कर रहे हैं और आज का प्रोग्राम ब बहुती शांदार प्रोग्राम कराये गया और बहुती अच्छी ववस्ता थी सारे टीचर्स ने तो मैं सभी को धन्यवाद देती हूं और आप सभी से भी ये गुजारिस करती हूं कि एक पौधा आपने मा के नाम जरूर लगाएं तो आप देख रहे होंगे कि इस बदा जरूर लगाएं साथियों ये हमारी नून सिफ्ट की टीचर्स हैं जो सभी पौधा रोपन के बाद चित्र खिचवाते हुए और इसके बाद जो दोस्तों स्कूल के साथ एक घर की भी जिम्मेदारी है मैं एक टीचर के साथ एक ग्रेडी भी हूँ तो वही खाना पीना सब तयारी की जा रह साथ है मैंने चने की डाल सुबही भीगा दीती तो उसको अच्छे से पीस लिया है उसमें अधरक और मिर्ची भी पीस ली है और धन्या मिर्चा और हींग नमक मिर्चा साथ डाल के उसकी अच्छी सी पिठी बना ली है हरी चटनी बना ली है आटा अच्छा सा माड के ये मै पूडियां बना रही हूँ और उसी पूडि में जो मैंने फिलिंग बनाई है चने की डालकी वो इसमें मैं भरूँगी और उसके बाद इसकी एक गुजिया टाइप की बनाऊंगी ये आप देख रहे होंगे कि मैंने फिलिंग भर ली है इतने टेस्टी लगते हैं हमारे आई जो है फरे बोले जाते हैं लखनव में चने की डालके और जालोन में ने भकोसा बोलते हैं मैं अभी रिसेंट में मम्मी के हाथ से खा के आई थी इतने टेस्टी बने थे दोस्तों कि मेरा मन कर रहा था कि मैं कब जाओं और मैं कब मेरे हाथ के बना कि मेरे हजबन को खिलाओ बहुत तारीब करेंगे, मेरे हस्बिन को बहुत चाओ है इन सारी चीज़ों को खाने का, टेस्ट करने का और बहुत तारीब भी करते हैं, बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं कि कुछ भी देदो पेट भरना चाहिए लेकिन मेरे husband ठोड़ा खाने पीने के मामले में अच्छे हैं और सभी चीज़े खा लेते हैं और तारीब भी करते हैं ये भी अच्छी बात है तो वही मैं बना रही हूँ चनी की डाल के फरे समलो या फिर भकोसा जो कि मेरी मम्मी बोलती है तो मैं अपनी जिम्मेदारी निभ हूँ आज का खाना ये भकोसा का रहेगा तो मैं सबसे पहले पानी जो चढ़ा दिया उसमें से फरे डालती जाओंगी और उन्हें जो है वो ऊपर तक आ जाते हैं और उन्हें पलटा जाता है तभी माना जाता है कि वो सीख गए हैं क्योंकि मैं फर्स टाइम ही बना रही हूँ और मेरे हस्बिनाज लेट आएंगे और उन्हें बोला है कि तुम जो भी बनाओ खाके खा लेना लक्ष को खिला देना मैं मुझे थोड़ा लेट हो जाएगा पर मैं ऐसा नहीं करूंगी मैं उनके लिए रुकूंगी मैं लक्ष को बनाके खिला देती हूँ उसके बा साथियों आप भी बताना कि आप इनका क्या नाम बोलते हैं मुझे तो ममी ने भकोसा बताया है और मेरे हस्बिन को फरे बोल रहे हैं चने की डाल के तो मैंने अब दुबारा से भी डाल दिये हैं सारे एक साथी उबाल के निकाल लेती हूँ लेकिन मैं इनको फ्राई अलग पता होता तो बहुती अच्छी बात होती और मैंने इसमें हरी मिर्ची भी ने डाली क्योंकि लक्ष के मुँमे आएगी तो उनको चर्खा लगेगा तो बस सिंपल सी मैंने ऐसे फ्राई कर दिये हैं हम लोग अपने लिए हरी मिर्ची भी डालेंगे और चाहे तो आप आज अबी मेरे वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और खुश्बू इंदारी को सपोर्ट करेंगे थैंक यू थैंक्स वर वाचिंग बाई बाई